चिल्लाने लगे महाराज।
कलीमुल जी, यूसीसी की चर्चा अगर भारतीय जनता पार्टी कर रही है या प्रेम शुक्ला जी कह रहे हैं कि अभी हम राज्यों में ला रहे हैं और फिर जब जरूरत होगी तो केंद्र में भी ले आएँगे, तो इसमें आपत्ति है या नहीं है?
हाँ उनका ही कमेंट ज़रूरी होगा मुझे पता है।
आपका स्टैंड क्या है? सबसे पहला सवाल तो यही है।
देखिए, भारत सरकार का अपना लॉ कमीशन, उसकी 2018 की क्लियर कट ये रिकमेंडेशन है कि ना तो इसकी आवश्यकता है ना इसकी ये डिजायरेबल है। और यूसीसी भारत की विविधता और जो प्लूरल सोसाइटी है उसमें ये सेट ही नहीं बैठता। लेकिन अब आते हैं हम बात उसकी कि ये संविधान के खिलाफ है। संविधान के खिलाफ क्यों है? क्योंकि जो क्रिमिनल जो सीआरपीसी है वो तो सबके लिए समान है, सिर्फ सिविल कोड है जो डिफरेंट है वो, और उसमें भी भारत का संविधान हर मजहब को, हर कल्चरल जो एथनिक सोसाइटीज हैं उनको इस बात का अधिकार देता है कि वो अपने कल्चर, अपनी शनाख्त, अपना मजहब, उसकी मानना और उसको सेफ रखने के लिए आजाद हैं वो, और ये उनका फंडामेंटल राइट है। और जैसे ही आप फंडामेंटल राइट खत्म करेंगे डायरेक्टिव प्रिंसिपल से तो ये संविधान के खिलाफ हो जाएगा। तीसरी बात, जहां तक आप डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की बात करते हैं तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में तो यह भी है कि वेल्थ का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा।
डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को दुनिया को बेचना चाहते हैं तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें। डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बने।
तो 10% लोगों में, खासतौर से भारतीय जनता पार्टी के लोगों में 90% वेल्थ इन्हीं के पास है। अदानी, अंबानी, सब जो इनके दोस्त हैं, सब पूरे हिंदुस्तान की 90% वेल्थ इन 10% लोगों के पास है। 90% लोग हिंदुस्तानी एक तरह से गरीब भी हैं और उस वेल्थ का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। दूसरा पॉइंट यह है कि नशा मुक्त भारतीय समाज बनेगा। तो आज भारत के कई राज्य ऐसे हैं जो सिर्फ शराब की आमदनी पे ही चलते हैं। अभी कोरोना काल में जब सारी आमदनियां बंद हो गई, एक इंसान एक इंसान से मिल भी नहीं पा रहा था, तब भी शराब खाने खोले गए और ये कहा गया कि सरकारें नहीं चल पाएंगी अगर शराब की आमदनी नहीं आएगी।
हम्म,
तो जब डायरेक्टिव प्रिंसिपल में और बहुत सारी चीजें हैं उस पर ध्यान क्यों नहीं जा रहा? तीसरा पॉइंट, इसी डायरेक्टिव प्रिंसिपल में यह भी कहा गया कि आप जब भी कभी यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ कोशिश करेंगे तो सबका एक माहौल बनाएंगे। आप माहौल तो बना नहीं रहे, आप सिर्फ एक, एक ग्रुप को डराने के लिए, अपने ग्रुप को यानी अपने कोर कॉन्स्टिट्यूएंसी को लुभाने के लिए इसको लेकर आते हैं।
नहीं, नहीं। कलीमुल जी, अभी तक आप देखिए बात कर रहे थे फैक्ट्स पर।
और एक आखिरी बात यह कि जो अभी जो नेहरू जी की बात कर रहे हैं हमारे प्रेम शुक्ला जी, ये इनको मैं एक बात याद दिला दूं कि जब, जब बाबा भीमराव अंबेडकर हिंदू कोड बोल लेकर आए तो हिंदू कोड बिल का, चूंकि हिंदुओं में भी खुद में समानता नहीं थी, तो उसका जो विरोध किया आरएसएस ने, ये क्या क्या किया कि अरे ये अपनी जाति का बदला लेने के लिए हिंदुओं में जो प्रथाएं हैं उसको खत्म करना चाहता है, और इसकी वजह से उन्हें इस्तीफा देना पड़ा और वो आज तक हिंदू कोड बिल भी आज तक नहीं लागू हो पाया पूरा, उसे भी छियासठ साल लग गए उसमें भी संशोधन करने में।
कलीमुल जी, हाँ कलीमुल जी, हाँ, ठीक ठीक, चलिए आएंगे, हिस्ट्री पर भी आएंगे, हिस्ट्री पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन कलीमुल जी जल्दी से समझा दीजिए मुझे, जल्दी से समझा दीजिए। कलीमुल जी मेरी आवाज मिल रही है आपको? कलीमुल जी मेरी आवाज मिल रही है? कलीमुल जी आवाज मिल रही है मेरी आपको?
जी जी, अब बताइए क्या करेंगे?
मैं ये कह रही हूं कि आप मुझे जल्दी से ये समझा दीजिए कि जब जब यूसीसी का जिक्र होता है तो आपको ऐसा क्यों लगता है या आपके नेता ऐसे क्यों कहने लगते हैं कि ये एक विशेष वर्ग को टारगेट, उन्हें डराने और धमकाने के लिए यूसीसी बन रहा है?
जी अब मिली आपकी आवाज।
मुझे सिर्फ इतना समझा दीजिए आप।
देखिए, हेमंत विश्व शर्मा ने यह कहा कि मुसलमान चार शादी करते हैं, लेकिन हेमंत विश्व शर्मा की यह हिम्मत नहीं हुई कि नॉर्थ ईस्ट में एक औरत चार मर्दों से शादी करती है। इसलिए कहते हैं हम, जब इनके संवैधानिक पद पे बैठा हुआ आदमी ऐसे बयान देता है, इनके कितने केंद्रीय मंत्री हैं जो बयान देते हैं, जो और जब भी यूसीसी की बात होती है तो ये मुसलमानों को टारगेट करते हैं।
हम्म।
अरे भाई आप बताइए, साउथ में हिंदुओं में ही सगे मामा से शादी होती है, क्या उसको ये खत्म करेंगे?
ठीक है, मैं इस पर जवाब ले लूँगी प्रेम शुक्ला जी से।
इन्हीं के इन्हीं के राज्य गोवा में बीफ खाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट में बीफ खाया जाता है, उसको खत्म करेंगे?
मैं प्रेम शुक्ला जी से इस पर जवाब लूँगी सर कि ये सिर्फ मुसलमानों की बात क्यों करते हैं, लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है यूसीसी अगर आएगा तो सब धर्मों के लिए आएगा कलीमुल जी, और हमें यह यकीन करना होगा कि सब धर्मों की जितनी कुरीति है उनको खत्म करेगा, ना मुसलमान, ना हिंदू, ना सिख, ना ईसाई। खैर अजय आलोक जी, जो बातें कलीमुल जी कह रहे थे, क्या वाकई में ये बातें हावी नजर आती हैं? क्या वाकई में सिर्फ ये चुनावी एजेंडा बनकर रह गया है यूसीसी, या फिर इसकी जरूरत है इस देश में?
देखिए, जो हमारा संविधान है वो पहला लाइन कहता है कि हमसे समता मूलक समाज चाहिए, मतलब सबकी समानता चाहिए। हमारा संविधान कहता है कि हम सेक्युलर हैं, इंक्लूसिव हैं। जब संविधान बन रहा था उस वक्त भी हिंदू बहुसंख्यक थे और और भी आबादियां थी, मुसलमान थे, क्रिश्चियन थे, ज्यूज थे, सबके हिसाब से संविधान बनाया गया। आज जिस आर्टिकल की ये बात कर रहे हैं, आर्टिकल 25-26 राइट टू रिलीजन, और फिर आर्टिकल 44 जिसमें साथ के साथ कहा गया था उन्नीस सौ सैंतीस में ही कि हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड चाहिए, लेकिन परिस्थितियां देखते हुए हम इसे इंप्लीमेंट करेंगे। जरा पढ़ लीजिएगा उसको।
हम्म हम्म
वो परिस्थितियां आर्टिकल 44 आज तक इंप्लीमेंट नहीं हो पाया 70 साल में, उस आर्टिकल 25-26 का हवाला दे दे के कि हमारे राइट टू रिलीजन इफेक्ट हुआ, कहीं से नहीं होगा। 25 बार से ज्यादा सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि आर्टिकल 44 इंप्लीमेंट करने से आर्टिकल 25-26 उल्लंघन नहीं होता है, लेकिन अपनी सुविधा के लिए लोग कहते हैं कि उल्लंघन होगा,
डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को दुनिया को बेचना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें। डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बने।
हमारा मौलिक अधिकार छीन जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, हम सिर्फ इसको मुस्लिम के चश्मे से क्यों देखें, या इसको हम सिर्फ क्रिश्चियन के या सिख के चश्मे से क्यों देखें? इस देश की आबादी अगर 130 करोड़ है तो 105 करोड़ हिंदू हैं। सबसे ज्यादा इफेक्ट होगा तो हिंदू इफेक्ट होंगे।
हम्म
आ, क्या हिंदू कुरीतियों को दूर करने के लिए हिंदू कोड बिल में संशोधन नहीं किया गया? सती प्रथा दूर हुई थी, बाल विवाह खत्म किया गया था, दहेज प्रथा पे कानून लाया गया, इन सब का विरोध नहीं हुआ था। समाज की कुरीतियों को खत्म करने के लिए भी हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में जिक्र है कलीमुद्दीन साहब। क्या आप नहीं चाहते हैं कि समाज की कुरीतियां खत्म हो? इसको सिर्फ मुस्लिम समाज के चश्मे से देखना ये कहीं ना कहीं खुद सांप्रदायिकरण कर रहा है।
हाँ,
मैं तो कह रहा हूं इसको हिंदू के चश्मे से देखिए ना।
आपको ज़रूरत नहीं है सिविल कोड की। क्यों नहीं है भाई? आपका मुस्लिम लॉ अफेक्ट हो जाएगा, क्या अफेक्ट हो जाएगा? इस देश, पूरे विश्व में एक देश बताइए जहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है।
ये
एक देश का नाम बता दीजिए।
यही यही बात मैं कलीमुल जी से पूछ रही थी कि ये उनको ऐसे क्यों लग गया कि धर्म विशेष की बात है, लेकिन जो उन्होंने एक पॉइंट उठाया इसका जवाब मैं प्रेम शुक्ला जी से जरूर लूंगी।
अमेरिका में 35 लाख मुसलमान रहते हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं मानते हैं।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें INDIATV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।